हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राज है और मैं लखनऊ से अपने यूट्यूब चैनल online nursery में आपका स्वागत करता हूँ। ये आज फिर से मैंने कुछ प्लांट्स मंगवाए थे एक नई नर्सरी से, और इसके प्लांट्स देखने के बाद तो मतलब आपकी सोच ही बिल्कुल बदल जाएगी कि प्लांट्स ऐसे भी क्या कोई नर्सरी भेज सकती है या नहीं भेजती हैं, या मुझको केवल ऐसे शो किया जाता है, दिखाया ही जाता है, बल्कि ऐसे प्लांट्स कहीं पे मिलते हैं या नहीं मिलते हैं। क्योंकि जिस तरह से इन्होंने मेरे को प्लांट दिए हैं तो मैं ये गारंटी ले सकता हूँ कि आपको इस तरह के प्लांट शायद ही इससे पहले किसी नर्सरी ने किसी को प्रोवाइड कराए हों। क्योंकि आप इनकी जब प्लांटों को देखेंगे, फ़िलहाल तो अभी इनकी unboxing मैं कर रहा हूँ, तो उसमें आप केवल ये देख लीजिए कि इन्होंने लोहे का तार तक बांध रखा है, क्योंकि प्लांट जबकि पाँच फीट का इनका बैग है जो इन्होंने मतलब भेजा है, जिसमें जो गत्ता भेजा है इन्होंने बॉक्स, उसकी हाइट पाँच फीट है और इसके बावजूद इन्होंने प्लांट को मोड़ दिया है, यानी प्लांट की हाइट आप समझ सकते हैं कितनी होगी। अब देखिए ये प्लांट मेरे जो हैं अब ये शुरू हो रहे हैं। अब आप इनका देखिए कि ये कितने हेल्दी हैं, नीचे से देखिए इनका कितना मोटा है। और ये है All time mango. अब इसमें आप ये देखिए कि ब्रांचें देख लीजिए, आप पत्तियां देख लीजिए। मेरे को चार दिन में ये पार्सल मेरे को मिला है, लेकिन इसकी ब्रांचें आप देखिए और पत्तियां देखिए तो मुझे नहीं लग रहा है कि कहीं से कोई पत्ती झुकी हुई है या ख़राब हुई या डैमेज हुई है, बल्कि इसमें जो भी आप ये देखिए कि कितनी ज़्यादा शाखाएं इसमें हैं। ब्रांचें देख लीजिए, एक ये है, एक इधर है, एक इधर है, और इसके ऊपर ब्रांचें आ रही हैं, ब्रांचों के ऊपर ब्रांच है। और इसकी हाइट लमसम अभी कुछ नहीं तो साढ़े तीन चार फीट के आसपास की है, है ना। और इसका जो ट्रंक है, सबसे इम्पोर्टेंट होता है ट्रंक, और उसके बाद होता है उसका ग्राफ्ट। दोनों ही चीज़ इतनी मजबूत हैं। ये देखिए आप, ये इसका ट्रंक है और ये ग्राफ्ट है, दोनों की मोटाई लमसम बराबर ही है। आप अगर गौर से देखेंगे तो दोनों की मोटाई लमसम बराबर ही है। और ये बहुत ज़्यादा मतलब इतना ये कह सकते हैं कि एक परफेक्ट प्लांट है गमले के लिए। अगर आप पर्टिकुलर गमले में लगाना चाहते हैं तो उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट प्लांट है, क्योंकि चार फीट इसकी हाइट है और इसमें आ, कम तीन नीचे शाखाएं दी हैं, उसके ऊपर इसकी दो दो तीन तीन शाखाएं आ चुकी हैं। अभी ये देखिए आप, और ये प्लांट काफ़ी हेल्दी है, मतलब यहाँ पे कोई भी इसकी लीफ वगैरह कुछ भी कोई ख़राब नहीं हुई है और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी चालू है। देखिए यहाँ से इसमें शूट्स भी नहीं निकलना शुरू हो गई हैं। अब ये देखिए दूसरा प्लांट, ये है Amrpali mango. अब इसका देखिए आप, इसका भी ट्रंक काफ़ी अच्छा मोटा है और इसमें भी देखिए आप, ये देखिए ट्रंक कितना मोटा है। नॉर्मली इतना मोटा ट्रंक कोई नहीं देता और देखिए प्लांट बड़ा होने के कारण पाँच फीट के बैग में आ नहीं रहा था। तो इन्होंने क्या किया है कि एक लोहे की सरिया वो ले ली है इन्होंने, लोहे की सरिया टाइप की, तो उसको मोड़ के इन्होंने इसको झुका दिया है, बॉन्साई टाइप में बना रहे हैं प्लांट को मेरे इन्होंने। ये देखिए इसको झुका दिया है। अब इसकी हाइट छः फीट से ऊपर गई है। ये देखिए इस तरह से इन्होंने इसको बांध दिया है ताकि वो उस पैकेट में आ सके। और ये देखिए पत्तियां इसमें ऐसा लग रहा है जैसे ज़मीन से इन्होंने निकाल के दे दिया हो, लेकिन चूंकि ये पॉली बैग में ही है और इसके बावजूद भी इसमें देखिए आप, ये देखिए पॉली बैग में पूरी तरह से मैंने इसको हटा दिया है। ये जो सरिया उसमें पतली सी थी उसको हटा दिया है, लेकिन पेड़ अभी थोड़ा सा मुड़ा हुआ है क्योंकि वो चार दिन पैकेजिंग में उसी तरह से आया है। तो इस वजह से ये प्लांट अभी पूरी तरह से डायरेक्ट इसको ऐसे नहीं सीधा कर सकते हैं, इसको थोड़ा सपोर्ट देने के बाद तब इसको सीधा कर पाएंगे, तभी मैं आपको दिखा पाऊँगा। लेकिन इसमें अगर ब्रांचेस की बात करें तो इसमें आठ दस ब्रांचेस हैं। अब ये देखिए, ये जो प्लांट है ये मेरा Kacha mitha, Kacha mitha mango का प्लांट है। और इसका भी आप देखिए कि कितना बढ़िया इन्होंने मतलब प्लांट मेरे को दिया है। इसकी हाइट भी आप देखिए, ब्रांचेस देखिए कितनी ज़्यादा ब्रांचेस हैं। कौन nursery इस तरह से प्लांट प्रोवाइड कराती है, आप खुद सोचिए। और इनके अगर प्राइस की बात करें तो आप मान नहीं पाओगे विश्वास कि इतने सस्ते में कैसे मिल गया। ये एक मैंने नई nursery से लिया है जिसका नाम है Subha nursery, उनसे मैंने ये प्लांट लिए हैं। और उनकी पैकेजिंग तो ज़बरदस्त थी ही, लेकिन इसके साथ उनके जो प्लांट्स थे वो इतने गजब के हैं। मैंने टोटल तेरह प्लांट लिए हैं, लेकिन वीडियो मेरा इतना लेंदी हो जाएगा कि मैं चार प्लांट या पांच प्लांट ही एक पार्ट में दिखा पाऊँगा। तो इसके मेरे को दो तीन पार्ट बनाने पड़ जाएंगे, क्योंकि इनके प्लांट जिस तरह के हैं, इनकी सारी ब्रांचें वगैरह सब चीज़ अगर मैं दिखाने में लग जाऊंगा तो ये काफ़ी लेंथी हो जाएगा। तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा इसको देखिए, ब्रांचें देखिए इसमें कितनी ब्रांचें हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, पाँच ये हैं, और फिर इसके ऊपर ब्रांच के ऊपर निकली हैं, एक साइड में है ब्रांच। अब ये देखिए एक और प्लांट, इसमें इन्होंने सिंगल ब्रांच ही है, इसमें बहुत ज़्यादा ब्रांच नहीं आई है।
ये देखिए, ये जो इन्होंने मेरे को प्लांट दिया है, ये भी मतलब अच्छा खासा हेल्दी है और ये Gulab khash है, इसका नाम है, वैरायटी है आम की, इसका नाम है Gulab khash. अब इसका ट्रंक देखिए आप, सबसे इम्पॉर्टेंट होता है ट्रंक। भाई स्टार्टिंग में कोई भी अगर गमले में लगाई है, ज़मीन में लगाई है, अगर उसका ट्रंक अच्छा है, मजबूत है, तो उसमें रूटिंग बहुत अच्छे से हुई होगी, और अगर उसकी रूटिंग अच्छे से हुई होगी तो प्लांट उतना ही अच्छे से सर्वाइव कर सकता है। अब इसकी हाइट आपको ऐसे देखने में भले ही थोड़ी कम लग रही हो, लेकिन इसकी चार फीट हाइट है। बस इसमें एक ही चीज़ है कि इसमें सिंगल ब्रांच पे है ये, लेकिन अगर इसकी कटिंग कर देंगे तो इसमें ब्रांचेस ढेर सारी आना शुरू हो जाएंगी और बाकी नीचे से इसकी ग्रोथ स्टार्ट है। लेकिन अभी मैंने चूँकि इसको लगाऊंगा इसके बाद ही इसमें आ पाएंगी। तो आप ये देखिए कि प्लांट उन्होंने कितना ज़बरदस्त मेरे को भेजा है। मुझे तो बहुत अच्छे प्लांट्स लगे Subha nursery के, और उम्मीद करते हैं कि आप भी एक बार हो सके तो आप ट्राई करिएगा। बहुत ही जेन्युइन और बहुत अच्छी नर्सरी है, और प्लांट्स उन्होंने जो भी दिए हैं मेरे को, मैं उससे पूरी तरह से सेटिस्फाई हूँ, क्योंकि बहुत अच्छे लग रहे हैं प्लांट देखने में भी और उस तरह से भी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much. Thank you friends, please subscribe my channel.